Everyone, this side Sumit Sharma and once again आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। और बहुत दिनों बाद मैं वीडियो ला रहा हूँ क्योंकि बीच में मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, अभी थोड़ा रिकवर करना मैं शुरू हो गया हूँ, राइट। तो चलते हैं इस वीडियो में। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए क्योंकि आप बहुत समय से mba chaiwala यानी PrafullBillore को देख रहे हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग उनको देखते तो बहुत हैं, उनके बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियो भरे पड़े हैं इंटरनेट पे, यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, आप देखते रहते हैं। लेकिन उनकी जो नॉलेज है, उनकी नॉलेज को आप बिजनेस में कैसे यूज़ कर सकते हैं, आज ये चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। मैं उनकी बहुत सारी जितनी भी टू द पॉइंट एग्जैक्ट बातें हैं जो हमारे बहुत ज़्यादा काम आ सकती हैं, हमारे बिजनेस को बढ़ा सकती हैं, ऐसी बातें आज हम लोग उनकी देखने वाले हैं। और मैं आपको प्रैक्टिकल तरीके बताऊंगा कैसे आप mba chaiwala जो है PrafullBillore, उनकी बातों को आप अपने बिजनेस में, network marketing business में अप्लाई कर सकते हैं और उनसे कैसे आप उनकी बातों को यूज़ करके अपना बिजनेस बढ़ा सकते हैं, अपने डाउनलाइन को मोटिवेट कर सकते हैं, अपनी टीम को एक सही स्ट्रेटजी, सही माइंडसेट दे सकते हैं by the help of this training. Okay, so इस ट्रेनिंग को मैं शुरू कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने लिख भी रखा है, आ, मैं थोड़ा सा अपने आप को छोटा कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, how to apply learnings from MBA chaiwala in network marketing. अपने बिजनेस में, network marketing business में आप mba chaiwala की जो लेसन्स हैं वो कैसे अप्लाई करेंगे, कैसे mba chaiwala आपके बिजनेस को बढ़ा सकता है, आज इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। ओके, सो बढ़ते हैं इस वीडियो में, देखते हैं आ, किस तरीके से mba chaiwala आपके बिजनेस को बढ़ाएगा। अब ऐसा नहीं कि MBA PrafullBillore खुद आएंगे आपको कि कहेंगे कि ऐसे काम करो, ऐसे काम करो, नहीं, ठीक है। तो देखते हैं, हाँ, पहला तीन पॉइंट है हम लोग डिस्कस करेंगे, आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहे हैं। अपने अंदर क्यूरियोसिटी जगाओ। आप network marketing ज्वाइन तो कर लेते हैं, मान लीजिए आपने कोई कंपनी ज्वाइन करी, आपको नहीं पता है मार्केटिंग प्लान क्या है, आपको नहीं पता है मार्केटिंग प्लान क्या है, आपको नहीं पता डायरेक्टर बोनस कैसे आता है, पाँच परसेंट क्या होता है, आठ परसेंट क्या होता है, दस परसेंट क्या होता है। जैसे कि मैं एक पॉइंट ले लेता हूँ, बेस पॉइंट, जहाँ जिस पे जैसे कि मैं कंपनी में काम करता हूँ, Vestige में काम करता हूँ, तो आपको आ, मुझे पता होना चाहिए कि डायरेक्टर बोनस कैसे आता है, कितने टाइप्स की इनकम होती है कंपनी में, कितने कार अचीवर्स हैं, कितने हाउस अचीवर्स हैं, किसी भी लोकेशन पे हम लोग वहाँ का स्टोर कैसे पता करते हैं। ये क्यूरियोसिटी के पॉइंट्स हैं। जनरली लोग ज्वाइन कर लेते हैं और लोग सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं, बहुत से लोग मैंने देखा है दूसरों के अंदर झांकने लगते हैं, हमारा अपलाइन कितना कमा रहा है, डाउनलाइन कितना, क्रॉस लाइन कितना कमा रहा है, दूसरी टीम के बंदा कितना कमा रहा है। आपको इससे क्या मतलब, आपको इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो जितना भी कमा रहा हो, दस रुपये भी कमा रहा हो, वो आपको नहीं देने वाला। तो आपको मतलब इससे होना चाहिए कि आप कैसे कमा सकते हैं। आप ये मानते हैं कि लोग कमा रहे हैं network marketing इंडस्ट्री में, आपकी कंपनी में, तो आप ये देखिए आप कैसे कमा सकते हैं। अपने अंदर क्यूरियोसिटी जगाओ कि मैं कैसे कमाऊँ, मार्केटिंग प्लान क्या है, स्ट्रेटजी क्या है, टूल्स क्या है बिजनेस को करने के लिए, राइट। बहुत सारी ऐसी वीडियो पढ़ी जिसमें बहुत सारे लोगों ने बताया है network marketing business को स्मूथली कैसे टूल्स के जरिए किया जा सकता है। लेकिन अगर आप नहीं सीख रहे हैं, आप फालतू की चीज़ें सीखते जा रहे हैं, मोटिवेशन लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे हैं, तो कुछ होने वाला नहीं है, राइट। तो अच्छी टूल्स स्ट्रेटजी सीखिए, अपने अंदर क्यूरियोसिटी जगाने का मतलब यही है। मार्केटिंग प्लान सीखिए, बेसिक ट्रेनिंग करना सीखिए, ट्रेनिंग करना सीखिए, सेवन पॉइंट ऑफ सिस्टम, जैसे कि हमारे Vestige में सिखाया जाता है, जो सिस्टम होता है, use the product, share the product, make a list, invitation, presentation, ये सब क्या है, इनके बारे में सीखिए। क्यूरियोसिटी जगाना एक तरीके से मतलब है। आप किसी भी लेवल पे हो, अगर आपके अंदर क्यूरियोसिटी नहीं है तो आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं। आपके अंदर क्यूरियोसिटी नहीं है तो आप सीख नहीं पाएंगे। स्टूडेंट के अंदर जो स्टूडेंट होता है बच्चा, उसके अंदर क्यूरियोसिटी होती है। कहने का मतलब आप एक स्टूडेंट बन जाइए। आपको भले ही ब्रह्म ज्ञान हो, लेकिन आपको स्टूडेंट की तरह बिहेव करना है, स्टूडेंट की तरह हर चीज़ सीखनी है, right. Generate curiosity in yourself, पहला पॉइंट। तुमने ऐसा क्या किया है कि दुनिया खुश हो जाए। अगला पॉइंट हमारा क्या है कि आपने ऐसा एक्चुअली किया क्या है कि दुनिया खुश हो जाए। आपने network marketing ज्वाइन कर ली, ठीक है, अलग बात है। आपकी वजह से कितने लोगों की ज़िंदगी बदली, आपने कितने लोगों को नेटवर्क बनाना सिखाया है, आपने कितने लोगों को बेसिक ट्रेनिंग करी है, कितने लोगों की, आपने कितने लोगों के लिए मार्केटिंग प्लान की ट्रेनिंग करी है, आपने कितने लोगों को प्लान करना सिखाया है, राइट। आपने कितने लोगों को एक सही डायरेक्शन दी है अपने नेटवर्क में, आपने कितने लीडर्स बनाए हैं अपने नेटवर्क में, राइट। सेकेंड पॉइंट को आप इस तरीके से यूज़ करेंगे अपने network marketing business के अंदर, राइट, अपने बिजनेस के अंदर। मैं बिजनेस बोलूँगा समझ जाइएगा, network marketing business, ठीक है। तो ये सब पैरामीटर्स चेक कीजिए, कितने लीडर बनाए आपने, आपने ऐसा क्या किया कि दुनिया खुश हो जाए, आपकी टीम आपसे खुश हो जाए, आपके अपलाइन आपसे खुश हो जाए, राइट। जितने भी आसपास के एटमॉस्फेयर के लोग हैं, आपने ऐसा क्या उखाड़ लिया है इस बिजनेस को करके कि लोग आपसे खुश हो जाएं, ये आपको चेकआउट करना है, ओके। अगला पॉइंट है, ऐसा काम करो कि आ, कि वो काम तुमसे अच्छा दुनिया में कोई ना कर पाए। तीसरा पॉइंट आप देख सकते हैं, यानी कि आप ऐसा प्लान करिए कि आपसे अच्छा पूरी दुनिया में कोई ना कर पाए। इस तरीके से प्लान करना सीखिए। दस में से दस ज्वाइनिंग आएंगी। आप देखें network marketing का रेशियो होता है दस में से दो, लेकिन आप अगर इतना अच्छा प्लान करना सीख ले कि दस में से दस ज्वाइनिंग आ जाए तो कैसा रहेगा। इतना अच्छा बोलना सीखिए आप कि आपसे बेहतर दुनिया में कोई बोल ना पाए। आप किसी भी बड़े स्पीकर के बारे में सोचिए, जैसे कि मान लीजिए कोई बहुत अच्छा स्पीकर है हमारे पास, आ, सोनू शर्मा सर का नाम ले लेते हैं, तो आपको ये सोचना चाहिए कि मैं सोनू शर्मा सर से बेहतर, पहले उनके बराबर पहुंचने का सोचिए, ठीक है, उनके आधे पहुंचने का सोचिए, उनके बराबर पहुंचने का सोचिए, फिर उनसे भी ऊपर जाने का सोचिए, ठीक है। तो जब आप बड़ा टारगेट लेंगे तभी आप कहीं ना कहीं थोड़ा ऊपर पहुंचेंगे। टारगेट ही छोटा, टारगेट ही यहाँ का है, ठीक है, तो आप यहाँ पहुँच जाएंगे। टारगेट अगर यहाँ का लेंगे, यहाँ का, तो कम से कम यहाँ तक तो पहुँच ही जाएंगे ना। कहने का मतलब ये है, ओके। तो बड़ा टारगेट सेट करना है, ओके। तो ऐसा तुमने क्या काम किया है कि अच्छा दुनिया में कोई ना कर पाए, हाँ दुनिया में मतलब तुमसे बेहतर वो काम कोई कर ना पाए। तुम्हें स्पिरुलिना के बारे में ऐसा क्या पता है कि दुनिया में, मतलब कैसे बताओगे कि दुनिया में तुमसे अच्छा स्पिरुलिना के बारे में कोई बता बता ना पाए। मैं एक्चुअली अपने कंपनी का, जिस कंपनी में काम करता हूँ उसको बेस लेके मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ। आप जिस भी कंपनी में हो आप अपनी चीज़ें देखिएगा, ठीक है।
कितना अच्छा मार्केटिंग प्लान बता लेते हैं या आपसे अच्छा कोई बता ही ना पाए। ऐसा आपको सीखना है, राइट। अगर आप mba chaiwala ने एक बात कही थी ना कि अगर आप जूता पॉलिश करते हैं तो आपसे अच्छा जूता पॉलिश कोई पूरी दुनिया में ना कर पाए। ओके, सो इस बात को आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट्स पे, वरना ट्रेनिंग लंबी हो जाएगी। हाँ, कॉन्फिडेंस केवल करने से आता है। हाँ, कॉन्फिडेंस केवल करने से आता है। बहुत लोग कहते हैं सर मेरे लिए एक प्लान कर दीजिए, सर एक सीएनटी कर दीजिए। तो आप कब करेंगे, ज़रा सोचिएगा। कॉन्फिडेंस बहुत लोग कहते हैं नहीं आता है सर, इनके सामने मैं बोल नहीं पाता हूँ। क्यों नहीं बोल पाते हैं? कॉन्फिडेंस आता है करने से। mba chaiwala को बहुत लोगों ने देखा है, मोटिवेट बहुत होते हैं लोग, लेकिन कुछ उखाड़ नहीं पाते हैं। कहने का मतलब सिंपल भाषा में कुछ कर नहीं पाते हैं। मैं भी बहुत देखता था, ऐसा बात नहीं है, लेकिन मैंने उनकी चीज़ों को अप्लाई करना शुरू किया। मैंने उनकी वीडियोस को देखा, उनकी पूरी वीडियोस को निचोड़ के एक ट्रेनिंग बना दी मैंने। ये ट्रेनिंग इसलिए बनाई है ताकि जो भी इस वीडियो को देख रहा है उसकी ग्रोथ हो लाइफ में। प्रैक्टिकल चीज़ें मैं बताता हूँ ट्रेनिंग में अपनी, और सारी चीज़ें प्रैक्टिकल ही बताता हूँ, राइट। आप ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप इस वीडियो से कुछ सीख के नहीं जाते हैं तो इस वीडियो को डिसलाइक कर दीजिएगा आप, राइट। आगे बढ़ते, कॉन्फिडेंस केवल करने से ही आता है। आप स्पिरुलिना के बारे में बताएंगे तभी कॉन्फिडेंस आएगा, प्लान करेंगे तभी कॉन्फिडेंस आएगा, बेसिक ट्रेनिंग करेंगे तभी कॉन्फिडेंस आएगा, फास्ट एड लेवल करेंगे तभी कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक। बहुत बड़ा ड्रीम देखिए, सपना देखिए, गोल बनाइए, बहुत बड़ा सौ करोड़ कमाना है, लेकिन पहले एक लाख तो कमाओ, right. Dream big, start small, act now. Dream big, start small, act now. Confidence केवल करने से आता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। प्लान करेंगे कॉन्फिडेंस आएगा, अचीवमेंट लेंगे, छोटी सी अचीवमेंट, कॉन्फिडेंस आएगा। किसी प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज लेंगे, कॉन्फिडेंस आएगा। करने से कॉन्फिडेंस आता है और कोई भी जरिया नहीं कॉन्फिडेंस लाने का। कॉन्फिडेंस प्रोड्यूस आप नहीं कर सकते जब तक आप छोटा छोटा अचीवमेंट नहीं लेते हैं। तुम कुछ बनाओ, तुम्हारे पास सुपर पावर है। तुम कुछ बनाओ, तुम्हारे पास सुपर पावर। हाँ ठीक है, सेकंड पॉइंट हमारा है, तुम कुछ बनाओ यार, तुम्हारे पास सुपर पावर है, राइट। तुम कुछ भी बना सकते हो। तुम मार्केटिंग प्लान देने के एक बहुत ही शॉर्ट एंड सिंपल तरीका बना सकते हो, उसको अप्लाई करो, फेल हो जाओ, अगर नहीं तरीका काम नहीं कर रहा तो पुराने प्ले पुराने पैसे वापस आ जाओ अपना, है कि नहीं। तो तुम कुछ बनाओ क्योंकि तुम्हारे पास सुपर पावर है। लोग अपनी पावर का यूज़ नहीं कर पाते हैं। एक्चुअली जो भी पर्सन ये वीडियो देख रहा है और जो नहीं भी देख रहे हैं, उन सबके पास एक सुपर पावर है। मेरे पास भी है, आपके पास भी है। चाहे आप किसी भी लेवल पे हो, कहीं भी हो, कुछ ना आता हो, फिर भी आपके पास एक सुपर पावर है। अपनी सुपर पावर को पहचानो और कुछ बनाओ, राइट। कुछ ऐसा बनाओ जो आपके बिजनेस को बढ़ाए, जो आपके network marketing business को बढ़ाए, ठीक। जैसे कि मैं आपको एक बात, एक चीज़ बताता हूँ, मैंने बनाया था जो, ये देखिए, इसको बोलते हैं प्रोडक्टिविटी चार्ट। ये मैंने बनाया था, ठीक है, मतलब अपने मन से मैंने बनाया है। इसमें मैं वो हर काम लिखता हूँ जो मेरे बिजनेस को बढ़ाने के लिए करना ज़रूरी है। डेली के वो हर काम जो मेरे बिजनेस को बढ़ाते हैं, इसमें मैंने वो हर काम लिखे हैं। ओके, सो ये मैंने बनाया था एक मेमोरी जॉगर, जो जिसमें हम कॉन्टैक्ट लिस्ट बनाते हैं, मैं अपनी पूरी टीम को देता हूँ, वो मैंने बनाया था। तो आपके पास भी सुपर पावर है, आप भी कुछ बना सकते हैं, राइट। जस्ट वन मिनट रुकिएगा।
ओके, सो आप भी कुछ बनाना सीखिए ज़रूर। ओके, सो अगर आप वन मिनट राइट, अगर आप 25 या 26 साल के होते के हों तो आपका कोई शेड्यूल नहीं होना चाहिए, दिन रात काम करो। सिंपल बात है। आप पूछते हैं, बहुत से लोग मेरी टीम में पूछते हैं कि आ, सर आ, कैसे मैनेजमेंट करें, काम कैसे मैनेज करें, वर्क और लाइफ मैनेजमेंट कैसे करें, ठीक है। अगर आप 25-26 साल के हैं तो आपका कोई शेड्यूल नहीं होना चाहिए, दिन रात काम करो, काम करो, बस काम करो, बस काम करो, शेड्यूल की कोई ज़रूरत नहीं है। वो काम करो जो हाईली प्रॉफिटेबल हो, हाई यूटिलिटी के हों, जिनसे आपको लॉन्ग टर्म में रिजल्ट मिलने वाला हो और जिनसे आपका personal development, financial development, spiritual development, physical development, कोई इन, इन पाँच छः तरीके का डेवलपमेंट अगर हो रहा है तो वो काम बहुत ज़रूरी है। देखिए जैसे कि मैं वो इसमें वो हर काम मैंने लिखा है जिससे आपका डेवलपमेंट ही होगा, ठीक है। और मैं मेरे पास कोई कोई शेड्यूल नहीं है, ये सारे काम मुझे अकम्प्लिश यानी कि कंप्लीट करने हैं, ठीक है। तो कोई शेड्यूल नहीं है, मैं दिन रात काम करता हूँ, अपनी ग्रोथ का ही ग्रोथ वाला ही काम करता हूँ। कोई भी काम मैं ऐसा नहीं करता जिससे मेरी ग्रोथ ना हो। मैं अपनी टीम में हर पर्सन को सिखाता हूँ कि वही काम करो जिससे आपकी ग्रोथ हो। अगर ग्रोथ नहीं हो रही तो आपको सोचने की ज़रूरत है। मैं यहाँ मोटिवेशन नहीं दे रहा हूँ, फिर भी ध्यान मोटिवेट मत होइएगा बिल्कुल, ठीक है। अगर आप मोटिवेट होना है अभी अभी के अभी इस वीडियो को छोड़ दीजिए और इस ट्रेनिंग को छोड़ दीजिए, बाहर निकल जाइए। आपको ग्रोथ रिलेटेड काम करना है। तीन प्लान किया दिन में आपने, आपकी ग्रोथ हुई, आपके स्किल्स में ग्रोथ हुई, स्पीकिंग स्किल आपने सीखा, आपको पता चला कि मुझे स्पिरुलिना की नॉलेज नहीं है, ये आप जान गए। अपनी कमी को जानना सबसे बड़ी बात होती है, राइट। एक चीज़ बहुत बड़े आदमी ने कही कि अपनी कमी और अपनी बदबू खुद को नहीं दिखाई देगी, सामने वाले को दिखाई देती है, राइट। तो इस बात को आप समझिएगा। ओके, अपने अंदर क्या कमियां हैं देखिए, राइट। फीडबैक लीजिए अपने अपलाइन से, अपने दोस्तों से या जिससे भी आप लेते हैं। ओके, तो पच्चीस छब्बीस साल के हैं तो कोई शेड्यूल नहीं होना चाहिए, दिन रात काम करो, कड़ी मेहनत करो, हार्ड वर्क करो, रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा हंड्रेड परसेंट। अगले आगे बढ़ते हैं, ईगो नहीं रखना है, राइट। सो आप अपने ईगो को कम कर दीजिए। एक इसके ऊपर किताब लिख दी गई है पूरी, अभी भी अगर ईगो नहीं कम कर कम कर पा रहे हैं आप तो फिर दिक्कत वाली बात है, ठीक है। ईगो इज़ द एनिमी किताब पढ़िएगा। ईगो मत रखना, आपको भले ही कुछ भी आ जाए, आप एक करोड़ कमाने लगे, लेकिन अगर आप ईगो नहीं ईगो नहीं रखेंगे तो आपकी ग्रोथ होती रहेगी हमेशा, राइट। कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं लाइट जा चुकी है, लेकिन मैं ट्रेनिंग जारी रखूँगा। तो ईगो आपको नहीं रखना है। मैं आपको बताऊँ, मेरी कंपनी में सिद्धार्थ सिंह सर हैं जो महीने का एक करोड़ भी कमाते हैं, एक करोड़ कमाने वाले भी हैं, लेकिन आप उनसे मिलेंगे तो एकदम ईगो है ही नहीं उसमें, उनमें। वो तो वो तो सीधा सीधा बोलते हैं मैं कुछ भी नहीं हूँ, राइट। तो मतलब ईगो उनमें बिल्कुल नहीं, तो आपको भी ईगो नहीं रखना है। आप दस दस पंद्रह हज़ार कमाते हैं, दस पंद्रह लाख, दस पंद्रह करोड़ कमाते हो, ईगो आपको नहीं रखना है बिजनेस में, भले आप कुछ भी आ जाए। ओके, आपके पास बहुत पैसा हो या बहुत पैसा ना हो, आप अमीर हो या गरीब हो, आपको ईगो नहीं रखना है अपने बिजनेस को करते समय, या कोई भी काम बिजनेस ना करें फिर भी कम्युनिकेशन करना सीखो, कम्युनिकेट करना सीखो। बिजनेस जब आप करते हैं तो कम्युनिकेशन करना सीखिए, देखिएगा आप प्लान बहुत अच्छा करने लगेंगे। मेरी टीम में मैं प्लान करता हूँ तो ज़्यादा रिजल्ट आता है, ठीक है, और कुछ लोग प्लान करते हैं तो ज़्यादा रिजल्ट नहीं आता है। क्यों? क्योंकि मैंने कम्युनिकेशन स्किल्स पे काम किया है। कम्युनिकेशन करना सीखो, अच्छी कम्युनिकेशन की बुक्स पढ़ो, राइट। अच्छे कम्युनिकेशंस के वीडियोस देखो, कम्युनिकेशन पे काम करो, डायरी में नोट्स बनाओ। मैंने ये सब किया है इसलिए बता रहा हूँ मैं। That's why my communication skills has been improved. आज मेरी कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव हो गई हैं इसी वजह से, क्योंकि मैंने इस पर काम किया है। कहते हैं आपके पास ब्रह्म ज्ञान हो, उस ज्ञान का कोई फायदा नहीं अगर आप सही तरीके से कम्युनिकेट करके लोगों को अपनी बातें बता ना पाएँ, राइट। भले आपके पास कितना भी ज्ञान हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जब तक आप सही कम्युनिकेशन नहीं सीखते आप लोगों तक अपनी बात नहीं पहुंचा पाएंगे। एप्रिसिएशन के लिए मत भागो। बहुत लोग सोचते हैं मैं आज एक प्लान करूंगा, ग्रुप में फ़ोटो डालूंगा तो सब लोग कहेंगे वाह wonderful, extraordinary, mind blowing, fantastic. तो इसलिए आपको काम नहीं करना है, राइट। एप्रिसिएशन के लिए काम मत करो, राइट। ये छोटा डोपामाइन की तरह एक्ट करता है। डोपामाइन एक हार्मोन होता है जो हमें थोड़ा मज़ा दिलाता है। आप फ़ोन उठाते हैं, मैसेजेस चेक करते हैं तो आपको बड़ा अच्छा लगता है, एक तरीके से मज़ा आता है, ठीक है। तो ऐसा काम मत करिए कि मतलब आ, हमें एप्रिसिएशन की ज़रूरत पड़े, कोई हमें कहे कि हाँ बहुत अच्छा कर रहे हो, वेरी गुड, चलते रहो, करते रहो, ठीक है। तो छोटे छोटे एप्रिसिएशन के पीछे मत भागो, ठीक। आपने प्लान दिखाया, आप सोच रहे हैं कि कोई मुझे अप्रिशिएट करे, कोई मेरी तारीफ़ करे। आपने प्रोडक्ट के बारे में अच्छे से बताया, आप सोच रहे हैं कोई मेरी तारीफ़ करे, तो इसके पीछे मत भागिए। Focus on the process, process process पे फोकस करना है। ये बात बहुत बहुत से लोगों ने कही, लेकिन समझ फिर भी नहीं रहे लोग। mba chaiwala Prafull billore ने भी ये, ये बात कही है कि प्रोसेस पे फोकस करो, जो काम आप कर रहे हैं उसको कैसे इंप्रूव किया जाए इस चीज़ पे फोकस करो, ना कि रिजल्ट पे। गोल, ड्रीम उसको भी बना के छोड़, लिख के छोड़ दो, वो बात अलग है, लेकिन सिस्टम को बिल्ड करो, अपने प्रोसेस पे फोकस करो। जो काम आप कर रहे हो उसको कितनी अच्छी तरीके से, कितनी शार्प और कितने अच्छे तरीके से इंप्रूव कर सकें, इस पे फोकस करना है आपको। आप प्लान किए हैं दस और कह रहे हैं कि सर पैसा नहीं आ रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है यार। So focus on the process. बहुत से लोगों ने बात की, लेकिन आज मैं आपको बताना चाहूँगा, प्रोसेस फोकस करने का मतलब यही कि आप अपने काम को इम्प्रूव कर दें। जस्ट वन मिनट, राइट। आप अपने काम को इम्प्रूव कर दें। आप किताब पढ़ रहे हैं तो आप इतना पढ़िए, इतना पढ़िए, किस तरीके से आप किताब पढ़ने को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपनी शार्पनेस को इम्प्रूव कर सकते हैं। आप बोल रहे हैं तो किस तरीके से आपको बोलने में मज़ा आने लगे, आप अच्छा बोलना लगे, बोलने लगे, इसको बोलते हैं प्रोसेस पे फोकस करना, focus on the process. Process अगर आपकी अच्छी हो गई तो उसका एक अच्छा रिजल्ट आएगा, जो आपको चाहिए, जो आपको चाहिए वही रिजल्ट आएगा आपका। हम क्या करते हैं, हमें बोलना कुछ भी नहीं आता है, हमें मार्केटिंग प्लान का पी नहीं पता है, हमें पता ही नहीं कि मार्केटिंग प्लान में तीन चीज़ें, प्रोफाइल, मार्केटिंग प्लान और प्रॉफिट पार्ट कैसे बताया जाता है, हमें नहीं पता। लेकिन हमें पैसा चाहिए। क्यों मिले भाई पैसा जब तक तुम्हें तीन चीज़ें नहीं पता है, है कि नहीं? सो प्रोसेस फोकस करिए, तभी आप बेटर रिजल्ट्स प्रोड्यूस कर पाएंगे। आप जो भी करते हैं मार्केटिंग प्लान दिखाते समय प्रोसेस बढ़िया कीजिए अपनी, ठीक है। अपनी प्रोडक्ट प्रोडक्ट नॉलेज को इम्प्रूव कीजिए। जस्ट वन मिनट, ये तो मैं खिसकता जा रहा हूँ। ओके, तो हाँ आगे बढ़ते हैं। Be selective, be selective and selfish. Selective and selfish का मतलब क्या है?
ठीक है। सेलेक्टिव एंड सेल्फिश का मतलब ये है कि आप वो काम करिए जो हाई यूटिलिटी के हैं, यानी कि जिनसे ऐसा नहीं कि आप फालतू काम करे जा रहे हैं, आप दिन भर कोई घर का काम कर रहे हैं या अदर कोई काम कर रहे हैं जो आपके बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, और आप बाद में कह रहे हैं शाम को फ़ोन करके सर कोई रिजल्ट नहीं आया, भले कोई प्लान ना किया हो, भले कोई फॉलोअप ना किया हो, भले कोई कॉल ना की हो टीम में, आपके रिजल्ट नहीं आया। तो सेलेक्टिव काम कीजिए आप। आ, मैं सेलेक्टिव काम करने के लिए छोटी सी डायरी रखता हूँ, जो भी काम आप करते हैं उस डायरी में वो काम लिखिए अपना, आपको पता चल जाएगा आप सही काम कर रहे हैं गलत काम कर रहे हैं। सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन, राइट, इसको बोलते हैं, मतलब खुद को देखना एक तरीके से। सेलेक्टिव काम कीजिए और सेल्फिश काम कीजिए, अपनी ग्रोथ के लिए काम कीजिए, अपनी टीम की ग्रोथ के लिए काम कीजिए। ये नहीं आप खुद ही, आपके पास खुद ही कुछ नहीं है और आप देने बैठ गए। भाई अगर आप गरीबों की मदद करना चाहते हैं तो पहले खुद तो अमीर बनो, राइट। मुझे भी शौक है चैरिटी में डोनेट करने का, सब कुछ करने का, लेकिन पहले मैं खुद तो अमीर बन जाऊं तभी तो मैं लोगों की मदद कर पाऊंगा। अब जेब में मुझे मेरे दस रुपये नहीं, मैं डोनेट करने की सोच रहा हूँ, ठीक है, सोच भी सही है, सोचना चाहिए, लेकिन पहले खुद तो अमीर बन जाओ, खुद तो थोड़ा ग्रोथ ले लो। तो सेलेक्टिव एंड सेल्फिश बनना बहुत ज़रूरी है आज के समय में। आने वाली लड़ाई टेक्नोलॉजी, इकोनॉमी, जीडीपी की होगी, बिल्कुल सही बात है। जो जो पर्सन टेक्नोलॉजी नहीं सीख पाया वो नीचे चला जाएगा, मैं आपको बताऊं, ठीक है। और टेक्नोलॉजी, इकोनॉमी, जीडीपी की होगी, और इकोनॉमी को भी समझना ज़रूरी है, मतलब पैसा, और बहुत सारे लोग किताबें भी पढ़ते हैं, ठीक है। मैं आपको बता दूँ जैसे रिच डैड पुअर डैड और साइकोलॉजी ऑफ मनी, राइट। तो इकोनॉमी को मैं धीरे धीरे समझ रहा हूँ, पैसा कैसे काम करता है और पैसा कैसे आता है, एसेट क्या होता है, लायबिलिटी क्या होता है, ठीक है। तो ये इकोनॉमी का पार्ट हो गया, एक इकोनॉमी का छोटा सा पार्ट होगा ये। इकोनॉमी तो बहुत बड़ी चीज़ है, टेक्नोलॉजी को समझना बहुत ज़रूरी। लोग, बहुत से लोग जूम पे मीटिंग नहीं कर पाते हैं, जूम पे स्क्रीन शेयर नहीं कर पाते हैं, हैंड रेज नहीं कर पाते हैं, छोटी छोटी चीज़ें, व्हाट्सएप साइज नहीं चला पाते हैं, यूट्यूब पे वीडियो अपलोड नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ सीखने की ज़रूरत है। अब कोई बहुत बड़ी बात नहीं, मैं भी कोई सीख के पैदा नहीं हुआ था, ठीक है, मैं भी सीखा तो आप भी सीख सकते हैं। छोटी छोटी चीज़ें सीखना शुरू कीजिए। आज आपने सीखा यूट्यूब चलाना, यूट्यूब में ये चीज़ आपने सीखा, ठीक है, मैं आपको बहुत अच्छा तरीका बताता हूँ। आप अपनी अचीवमेंट जो आज आपने सीखा वो अपनी डायरी पे लिख दीजिए, राइट। और ये काम आप डेली करिए, देखेंगे, आप देखेंगे दस दिन में आपने कितनी चीज़ें सीख ली, आपको बहुत अच्छा लगेगा। छोटा छोटा अचीवमेंट जब होगा आपके तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। कॉन्फिडेंस आता है करने से, अभी मैंने बताया लास्ट वीडियो में। तो टेक्नोलॉजी, जीडीपी, चलिए ठीक है, ये तो बात हो गई। दस से बीस परसेंट सेल्फ एजुकेशन में इन्वेस्ट करो। लोग ट्रेनिंग में नहीं जाते हैं, दो सौ रुपये का टिकट होता है सक्सेस सेमिनार का, तो लोग कहते हैं सर टिकट बहुत महंगा है। तीन सौ का टिकट होता है तो लोग कहते हैं टिकट बहुत महंगा है। मूवी देखने सब लोग चलेंगे क्योंकि मूवी में मज़ा है, वहाँ पे हम सीखने जा रहे हैं, राइट। तो अगर आप बुक्स में, ट्रेनिंग्स में, मीटिंग्स में इन्वेस्ट नहीं करेंगे, राइट, तो आपको एक अच्छा रिजल्ट रिटर्न नहीं मिलेगा। दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर वॉरेन बफे कहते हैं, the greatest investment I can make is on myself.
जो मेरी खुद पे इन्वेस्टमेंट रही है वही मेरी सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट है, राइट। ये बात आपको समझना पड़ेगा। जो अमीर बनने वाली सोच रखता है, मतलब जो जो सच में अमीर बनेगा वो इस बात को समझ चुका है, और जो नहीं समझा है उसका क्या होगा आप भी जानते हैं, राइट। सो 10 से 20 परसेंट अपनी एजुकेशन में इन्वेस्ट कीजिए। मैं हर महीना जो भी पैसा मैं कमाता हूँ उससे 500 या हज़ार रुपये मैं अलग निकाल के रख देता हूँ, उससे मैं किताबें खरीदता हूँ, ठीक है, नई नई किताबें। वैसे ये वीडियो शायद मेरे ख्याल से जनवरी में पड़ रहा है, तो जनवरी में मैंने एक बुक ऑर्डर की है, enrichment begins within, Rahul Bhatnagar की बुक है ये, ठीक है, और वो बुक मैंने ऑर्डर की है, बहुत ही शानदार बुक है। तो अपनी एजुकेशन में मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ, इसीलिए मैं ग्रो कर रहा हूँ। सिंपल सा फंडा है, 10 से 20 परसेंट अपनी एजुकेशन में इन्वेस्ट करो। नहीं कर रहे हैं तो आपकी गलती है। आपकी ग्रोथ के, आपके डेवलपमेंट के और आपकी डाउन ग्रोथ के जिम्मेदार आप ही हैं। इस दुनिया में कोई भी किसी को भी कुछ नहीं बना सकता, राइट। आगे बढ़ते हैं। अगर मदर फादर की वन मिनट, हाँ, अगर मदर फादर की कही हुई चीज़ आप से नहीं हो रही तो सॉरी बोल देना। हाँ, सिंपल बात है। अगर आपके फादर आपको इंजीनियर बनाना चाहते हैं और आपसे नहीं हो रहा है तो सॉरी बोल दीजिए, आगे बढ़ जाइए, मूव ऑन कर जाइए। डॉक्टर बनना चाहते हैं, नहीं हो रहा है, ठीक है, सॉरी बोल दीजिए। आईएएस बनाना चाहते हैं आपके फादर तो आपसे नहीं हो रहा है, मूव ऑन कर जाइए, मत बनिए, क्या दिक्कत है, बोलने में क्या जा रहा है। एक एक करोड़पति से कॉन्फिडेंस मिलना, कॉन्फिडेंस से मिलना और भिखारी से भी, हाँ सब मतलब कहने का मतलब एक करोड़पति से भी आप कॉन्फिडेंस से मिलिए और एक भिखारी से भी आप उतने ही कॉन्फिडेंस से मिलिए, राइट। जैसे कि बहुत लोग क्या करते हैं, करोड़पति कोई है तो उससे हम लोग बहुत पोलाइटनेस से बहुत अच्छे से बात करते हैं क्योंकि करोड़पति है ना। भिखारी से हम लोग गुस्से में या एक ईगो के साथ बात करते हैं क्योंकि हम उससे बड़े हैं, है ना, तो ऐसा होता है। तो दोनों के साथ आप सिंपल कॉन्फिडेंस के साथ मिलिए, आपको बहुत ज़िंदगी में ग्रोथ करने वाले हैं अगर आप ये फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो कोई भी डाउनलाइन हो आपका, उसको कुछ आता हो या ना आता हो, हमेशा उससे पोलाइटनेस से बात कीजिए। जब जितना आप पोलाइट रहेंगे उतना ही आपकी ग्रोथ होगी। आपकी डाउनलाइन भले दस बार फ़ोन ना उठाए, आप उसके साथ पोलाइटनेस से बात कीजिए, फिर भी आपकी डाउनलाइन भले एक महीने तक आपके फ़ोन नहीं उठाई, लेकिन फिर भी एक बार उसका फ़ोन आ गया तो उसका फ़ोन उठाइए आप, और उस बात, वो जो फ़ोन नहीं उठाया उसकी बात मत करिए आप। अब आप अपनी बात कीजिए, उससे हालचाल लीजिए, आगे की बात कीजिए, पीछे की बात मत कीजिए, आप पास में मत जाइए, राइट। हो सकता है वो पास अपने आप खुद आपको बताने लगे, लेकिन आप मत कहिए उससे, है ना, कोई शिकवा या शिकायत मत कीजिए, ठीक है। तो कॉन्फिडेंस से मिलिए, चाहे आपके डाउनलाइन कुछ आता हो या ना आता हो। आपकी टीम में कोई ऐसा पर्सन है जिस जो बहुत दिनों सीख रहा है लेकिन वो कुछ कर नहीं पा रहा है, तो ज़रूरी नहीं कि आप उससे ईगो दिखाएं, उस पर गुस्सा दिखाएं, उससे कॉन्फिडेंस से मिलिए, उसको थोड़ा मोटिवेट कीजिए, एनर्जाइज कीजिए, इंस्पायर कीजिए कि आप भी कर सकते हैं, राइट। अगला पॉइंट है गिव योर वन थाउजेंड परसेंट। आप प्लान दिखाते समय एक हज़ार परसेंट दीजिए, फॉलोअप करिए तो एक हज़ार परसेंट दीजिए, राइट, हंड्रेड नहीं एक हज़ार परसेंट।
आप कोई भी काम करिए अपने बिजनेस में, उसमें अपना एक हज़ार परसेंट दीजिए। आप प्रोडक्ट यूज़र हैं तो एक हज़ार परसेंट प्रोडक्ट यूज़र बनिए। आप कॉल कर रहे हैं तो उसमें अपना फोकस एक हज़ार परसेंट फोकस रखिए उसमें। आप वीडियो बना रहे हैं तो एक हज़ार परसेंट फोकस रखिए। आप किताब पढ़ रहे हैं तो एक हज़ार परसेंट फोकस रखिए, राइट। अपना पूरा हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड नहीं वन थाउजेंड परसेंट आप दीजिए, तभी रिजल्ट आएगा। अच्छा, एक हज़ार परसेंट दिया है तो चार पाँच सौ परसेंट तो आ ही जाएगा, है कि नहीं? दो तीन सौ परसेंट आएगा, कुछ ना कुछ तो आएगा, राइट। एटलीस्ट हम पॉजिटिव माइंडसेट में तो हैं, पॉसिबिलिटी थिंकर तो हैं, ओके। लेकिन अगर आप दे ही लें दस परसेंट तो आएगा कितना? एक परसेंट, दो परसेंट बड़ी मुश्किल है, पॉइंट कुछ परसेंट आने वाला है। एक हज़ार परसेंट दो, बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा आपको। हर काम में जो काम आप करते हैं एक हज़ार परसेंट उसमें दीजिए, right. So that is the fundamental success, इसको बोलते हैं ना, फंडामेंटल रूल ऑफ सक्सेस बोल दे तो, है ना। ये रूल बहुत ही ज़बरदस्त रूल है। आगे बढ़ते हैं। Only discuss the topic that grow you. वो टॉपिक डिस्कस कीजिए जिससे आपकी ग्रोथ हो रही है। लोग फालतू चीज़ डिस्कस करते हैं, अरे उसका यार वो इस बार क्वालिफाई नहीं कर पाया, उसका पे आउट गिर गया, अरे ये फलाना पर्सन है, ये जो है झूठ बोलते हैं, इतना पैसा नहीं कमा रहे हैं ये। इस टॉपिक से आपकी ग्रोथ हो रही है, आपको क्या फ़र्क पड़ता है मैं चाहे इतना कमाऊं, आपको इससे कोई फ़र्क पड़ता है? नहीं। मैं जितना पैसा कमा रहा हूँ आपको दे दूंगा क्या? नहीं। आपका अपलाइन कितना कमा रहा है, कमा रहा है ना, ग्रोथ हो रही है ना, वो आपको सपोर्ट कर रहा है ना, यही सबसे बड़ी बात है। वो आपसे अच्छे से बात कर रहा है, यही सबसे बड़ी बात है। ग्रो कर रहा है, वो सीख रहा है, लड़ रहा है, यही सबसे बड़ी बात है। जो टॉपिक आप बात करते हैं, जिस टॉपिक पे, आज से देखिएगा, आप नॉर्मल पर्सन से बात करें, किसी बिजनेसमैन से बात करें, या डाउनलाइन से, या टीम मेंबर या प्रोस्पेक्ट, किसी से भी बात करें, आप देखिए जिस टॉपिक पे आप बात कर रहे हैं, क्या उस टॉपिक से आपकी ग्रोथ होती है? अगर होती है तो वो टॉपिक पे बात कीजिए, अगर नहीं होती है तो उस टॉपिक को छोड़ दीजिए। दुनियादारी, पॉलिटिक्स और दूसरे की ज़िंदगी में क्या कर रहा, क्या चल रहा है, दूसरों की लाइफ में घुसना, दूसरों की उंगली करना, ये सब बंद कर दीजिए। इस चीज़ से आपकी ग्रोथ नहीं होगी। मैं केवल वही काम करता हूँ जो मेरी ग्रोथ ओरिएंटेड, मतलब मेरे गोल से अलाइंड है, जो मेरे गोल स्टेटमेंट के बाहर है, मैं जिससे मेरी ग्रोथ नहीं होती वो मैं काम नहीं करता हूँ। ठीक है, आपने अपलाइन से पूछा सर प्लान कैसे दिखाते हैं, ये आपकी ग्रोथ रिलेटेड क्वेश्चन है, इससे आपकी ग्रोथ होगी, अच्छा क्वेश्चन है। सर स्पिरुलिना के फायदा क्या होते हैं, और इस पे इस पे रिलेटेड वीडियो आप देख रहे हैं, स्पिरुलिना की बात कर रहे हैं, ये आपके ग्रोथ रिलेटेड क्वेश्चन है, राइट। सर परफॉर्मेंस बोनस कैसे आता है, डायरेक्टर बोनस कैसे आता है, क्राउन डायरेक्टर कैसे बनेंगे, ग्रोथ वाली बातें हैं, राइट। सर ये, ये जो है इस काम को हम डिजिटली कैसे कर सकते हैं, ये ग्रोथ वाली बातें हैं।
सर मैनेजमेंट कैसे करें, टाइम मैनेजमेंट नहीं हो रहा है मुझसे, ये ग्रोथ की बातें हैं। लोग अपने बारे में बात नहीं करते, लोग पचास दूसरे लोगों के बारे में बात करेंगे, राइट। एनर्जी आपकी वहाँ जा रही, अपने बारे में बात कीजिए, आपका एनर्जी बढ़ेगा, आपका ऑरा बढ़ेगा, राइट। आप खुद ग्रो करेंगे। ऐसी चीज़ें डिस्कस कीजिए जो आपको ग्रो कराएं, आपके बिजनेस को ग्रो कराएं। मैं वही चीज़ें डिस्कस करता हूँ, कोई फालतू चीज़ें मैं डिस्कस नहीं करता हूँ। मेरी व्हाट्सएप में सब आर्चीव लिस्ट में पड़े रहते हैं, जितने भी लोग फालतू के मैसेजेस करते हैं मैं मैसेज देखता तक नहीं हूँ। बहुत से लोगों में स्टेटस ही नहीं देखता हूँ, ना मैसेज देखता हूँ, क्योंकि उससे मेरी ग्रोथ नहीं हो रही ना। बहुत से लोग ऐसी बात करते हैं जो मेरी ग्रोथ से रिलेटेड नहीं है। बहुत से मेरे ऐसे दोस्त जो मेरी ग्रोथ रिलेटेड बात नहीं करते हैं, मैं उनसे बात ही नहीं करता हूँ ज़्यादा, सिंपल सी बात है। आप सबसे ज़्यादा सबसे पहले इंपॉर्टेंट हैं, बाकी दुनिया बाद में। आप खुद को इंपॉर्टेंस नहीं देंगे, दुनिया आपको भी इंपॉर्टेंस नहीं देगी, right. Okay, discuss skill and entrepreneurship. आप स्किल एंड एंटरप्रेन्योरशिप डिस्कस कीजिए, ओके। जैसे कि सर इनविटेशन कैसे करते हैं, सर प्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, सर फॉलोअप कैसे करते हैं, सर ट्रेनिंग कैसे करें, सर बेसिक ट्रेनिंग कैसे करें थोड़ा बता दीजिए, सर प्लान कैसे करना है थोड़ा बता दीजिए। तो ये क्या है, स्किल वाली बातें हैं। आप ये सारी इनविटेशन स्किल सीख रहे हैं और एंटरप्रेन्योरशिप की बातें कर रहे हैं। एंटरप्रेन्योरशिप वाले लोगों को फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम पे फालतू पेज फॉलो करना छोड़ दीजिए, ना आप गूगल फॉलो करिए, ना आप यूट्यूब पे फालतू लोगों को फॉलो करिए, ठीक है। एंटरप्रेन्योरशिप और स्किल्स की ही बात करिए, क्योंकि वो अगर ग्रो करी, आपके अंदर स्किल्स आई तो आप ग्रो करेंगे, आपकी टीम ग्रो करेगी। जैसे आप होंगे वैसी ही टीम बनेगी। अगर आप ग्रोथ ले रहे हैं तो आपकी टीम भी ग्रोथ करेगी, सिंपल सा फंडा है, राइट। तो एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में डिस्कस कीजिए, आप एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट बनाइए और लोगों से भी डिस्कस कीजिए एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में। भले वो आपका साथ ना दे, आपको कहे कि ये तो पागल आदमी है, खाली स्किल और एंटरप्रेन्योरशिप पता नहीं फालतू बातें किया करता है, है ना। तो ऐसे लोगों के साथ भी छोड़ दीजिए। टाइम लगेगा, सिंपल सी बात है। अगला पॉइंट है हमारा, टाइम लगेगा। और जब आप करने लगेंगे तो बहुत सारे उतार चढ़ाव, उतार चढ़ाव, उतार चढ़ाव, अप्स एंड डाउन्स आएंगे, टाइम लगेगा, सिंपल सी बात है। कुछ भी अचानक से नहीं होने वाला। तीन से पाँच साल। आ, एक बहुत अच्छी किताब है, मैं आपको दिखाऊंगा, अल्मैनैक ऑफ नवाल रविकांत। इसको जो राइटर है नवाल रविकांत, उन्होंने बहुत अच्छी बात कही है कि be patient, it takes ten years to build career in anything. बहुत बड़े राइटर हैं, सिलिकॉन वैली में बहुत साल समय तक ये रहे हैं और ये किताब आप पढ़िएगा, बहुत ज़बरदस्त किताब है, मैं तो पढ़ चुका हूँ एक बार, ठीक है, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। ओके, तो उन्होंने कहा है कि किसी भी चीज़ में अपना करियर बनाने के लिए दस साल लगते हैं, एटलीस्ट पाँच साल तो आप काम करिए ही। काम मैटर करता है, बाकी सीखना और करना दो चीज़ें मैटर करती हैं बस, इससे ही आपकी ग्रोथ सबसे ज़्यादा होगी। मैं अपनी चीज़ें, मैं अपनी जो टू डू लिस्ट है उसमें लिखता हूँ वो काम जिससे मेरी ग्रोथ हो रही है, जिससे मेरा पर्सनल डेवलपमेंट हो रहा है, physical development, mental development, financial development, spiritual development, ये सारा डेवलपमेंट हो रहा है, वही मैं काम लिखता हूँ अपनी लिस्ट में और वही काम मैं करता हूँ, राइट। तो टाइम लगेगा, कुछ भी जल्दी नहीं होने वाला है। जल्दी के लिए आए हैं तो कुछ और करिए, ये बिजनेस मत करिएगा क्योंकि इसमें टाइम लगने वाला है बहुत, ठीक है।
स्टार्ट आस्किंग क्वेश्चंस। बहुत लोग मोटिवेशन ज्वाइन कर लेते हैं, फिर कहते हैं सर मेरा चेक नहीं आया, सर ये बता दीजिए, सर ये नहीं हो रहा है मुझसे। कुछ समय बाद दो तीन महीने में छोड़ देते हैं। आपकी टीम में भी ऐसा होगा। मैं तो पहले ही बोलता हूँ सर टाइम लगेगा, मैं किसी को लग्जरी लग्जरी लाइफ नहीं दिखाता हूँ, ठीक है। अपने मन से देख लो, अलग बात है। और लग्जरी हासिल करने के लिए तुम्हें पहले वैसा बनना पड़ेगा, टाइम लगेगा, सिंपल सी बात है। मैं समझ गया, आप भी समझ जाइए, आपकी ग्रोथ हंड्रेड परसेंट होगी। स्टार्ट आस्किंग क्वेश्चंस। मैंने आपको बताया, अपने अपलाइन से सवाल पूछिए, सर प्लान कैसे दिखाते हैं, सर इनविटेशन कैसे होता है, सर ये प्रोडक्ट क्या काम करता है, सर ये पल्स परफ्यूम कितने का है, सर ये हमारा जो प्रोडक्ट है इसका आ, मतलब इसका फ़ायदा क्या है। क्वेश्चंस पूछिए। सर ये काम हम कैसे कर सकते हैं, सर इनविटेशन का कोई बेस्ट वीडियो है वो हमें भेज दीजिए। क्वेश्चंस पूछिए। इनविटेशन में सर सबसे ज़रूरी बातें क्या हो सकती हैं, जिन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। क्वेश्चंस पूछिए। स्टार्ट आस्किंग क्वेश्चंस अपने अपलाइन से, डाउनलाइन से। फालतू सवाल मत पूछिएगा, बस ये मैं बता रहा हूँ, ऐसे सवाल पूछिएगा जिससे आपकी ग्रोथ हो रही है, है ना। आप पूछ रहे हैं हाँ सर, सर वो जो राजेश थे एक, वो क्या नाम है उनका, आ, राजेश कुमार खन्ना, उन्होंने छोड़ दिया क्या? आपका इससे कौन सी ग्रोथ हो गई? वो छोड़ दें या करें, आपका इस, इस इसमें आपकी कौन सी ग्रोथ हो रही है भाई, आप मुझे बताइए। हैं, सिंपल सा सवाल है, वो क्वेश्चन पूछिए जो पहला पॉइंट मैंने बताया, अभी लिखा हुआ देखिए, जिससे आपकी ग्रोथ हो रही हो, वरना वो सवाल मत पूछिएगा। ये ट्रेनिंग के अंत तक बहुत कम लोग आएंगे, ऐसी चीज़ें मैं बता रहा हूँ जो शायद आपको कहीं नहीं सिखाया जाएगा। प्रैक्टिकल, हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिकल बातें मैं करता हूँ, नो मोटिवेशन। मोटिवेशन देने के लिए हमसे बहुत बड़े बड़े महागुरु हैं, आप जाइए देख सकते हैं वहाँ से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हवाबाजी मत करो, don't show off, show off मत करिए। बहुत लोग डायरेक्ट सेलिंग network marketing में आते ही शो ऑफ करने लगते हैं, दिखाते हैं I am a great businessman, I am a great entrepreneur, I am a great leader. तो भले उन्हें कुछ ना आता हो, मेरे पास ऐसे बहुत से लोग हैं जो बोलते हैं कि मतलब बोलते हैं, फ़ोन का अक्सर आता रहता है, ऐसा दिखाते हैं कि बहुत बड़े हैं वो। उनसे पूछ लो, एक दो तीन लोगों से मैंने पूछा था ना, वो एक पर्सन कोई थे मेरी कंपनी में, एक लेवल होता है सिल्वर डायरेक्टर, राइट, और तब मैं ब्रॉन्ज पे था। तो उन्होंने कहा कि सर आप ब्रॉन्ज हैं और मैं सिल्वर हूँ, तो आप मेरे साथ ज्वाइन कर लीजिए। मैंने उनसे पूछा ये बताओ कार फंड कौन से लेवल पे आता है, वो बता ही नहीं पाए। उस दिन के बाद आज से फ़ोन ही नहीं आया, राइट। यू मतलब you achieve everything by your knowledge, ठीक है। आपके पास कितना नॉलेज है आप वहीं तक पहुंचेंगे, ठीक है। तो मतलब इस हवाबाजी बिल्कुल मत करिए। मैं हवाबाजी करता हूँ, आप देखते हैं कहीं पे नहीं, मैं अच्छी फ़ोटोज़ देखो, सोशल मीडिया पर सब लोग अपना अच्छा अच्छा ही पार्ट दिखाते हैं, अच्छा वर्जन ही दिखाते हैं, कोई बुरा नहीं दिखाता है। तो हवाबाजी बिल्कुल मत करो। ये नहीं कि आईफोन आपके पास है नहीं और आईफोन लेके खड़े हो, दिखा रहे हो, आप ज़बरदस्ती लग्जरी कार में जाके फ़ोटो खिंचा रहे हो, आप बहुत कुछ कर रहे हो, हवाबाजी कर रहे हो। देखो इंटरनेट पे अगर आप डिजिटली काम कर रहे हैं या फिजिकली कहीं भी काम कर रहे हैं, आदमी को ये नहीं लगना चाहिए कि आप बहुत बड़े आदमी हैं एंड आप उसके बगल में बैठ बैठ नहीं सकते या ऐसा कुछ है। मतलब एक आदमी सामने वाला फीलिंग ऑफ इन्फीरियॉरिटी ना आ जाए सामने वाले में, इससे आपका काम ख़राब हो जाएगा। तो हवाबाजी बिल्कुल मत करिए, यानी कि शो ऑफ जो होता है उसको शो ऑफ मत करिए कुछ, ठीक है। पाँच साल बिजनेस को नौकरी की तरह करना है, सिंपल सी बात है। आप बिजनेस आपने ज्वाइन कर लिया है, लेकिन आप ये सोचेंगे कि ज्वाइन करने सब कुछ हो जाएगा, दो चार लोग ज्वाइनिंग करा दिए बस हो गया सब कुछ, हम करोड़पति बन गए, ऐसा तो कुछ होता नहीं है। या आज भर्ती कल मिथुन चक्रवर्ती वाले जो लोग होते हैं, ऐसा भी कुछ नहीं होता है। पाँच साल बिजनेस को एक नौकरी की तरह आपको करना पड़ेगा, सिंपल सा फंडा है, राइट। बहुत ही कठोर या बहुत ही बिटर ट्रूथ है ये, बोले तो कड़वा सच है, लेकिन ये असलियत है। पाँच साल आपको इस बिज़नेस को एक नौकरी की तरह, एक जॉब की तरह करना होगा। अगर आपने नहीं किया तो अच्छा रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा, आपकी ग्रोथ नहीं होगी, सिंपल सी बात है। ओके, हर मंथ कितनी बुक्स पढ़ रहे हो, ये सवाल खुद से पूछो, ये हमारा पॉइंट है, राइट। तो आप एवरी मंथ कितनी बुक्स पढ़ रहे हो, ये आपको सवाल पूछना है खुद से। आज आप खुद से सवाल पूछिए, पिछले तीन महीने में आपने कौन कौन सी किताबें उठाई हैं, सिर्फ उठाई हैं, बस ऐसे पलट के ही देख लिया हो आपने कौन कौन सी किताबें उठाई। मेरे पास बुक्स का कलेक्शन बहुत बड़ा है, मैंने आपको बताया, मैं हर महीने हर हर महीने मेरे पास दो या तीन किताबें लाते रहता हूँ, राइट।